हेलो एस्पिरेंट्स, आज हम अपने बिल्डिंग वोकैब के इनिशिएटिव को आगे बढ़ाते हैं। तो चलिए वर्ड्स देख लेते हैं। ये देखिए, आज हमारा पहला वर्ड है Abode, मतलब होता है इसका निवास, होम। तो Abode में आप देखिए बेड का आ रहा है एक साउंड, तो आप बेड जो होता है वो हमारे घरों में होता है, तो उससे आप याद रख सकते हैं कि Abode का मतलब होता है होम। या फिर आप इसको राइम बना पा रहे हो कि ओ ई आ रहा है Abode में भी और होम में भी ओ ई आता है, तो आप उससे भी याद रख सकते हैं। अब हमारा सेकंड वर्ड है Abominable, जिसका मतलब होता है घिनौना, कॉजिंग डिस्गस्ट। Abominable में आप देखिए बॉम्ब जो आ रहा है वर्ड, उसमें आप देखिए कि कहीं जो टेररिस्ट वगैरह जो होते हैं, जो बॉम्ब गिराते हैं कहीं पर, तो हमें वो चीज़ बहुत घिनौना एक्ट एक लगता है, हमें डिस्गस्टिंग लगता है। तो उससे आप याद रखिए कि Abominable का मतलब होता है कॉजिंग डिस्गस्ट, घिनौना। थर्ड वर्ड है हमारा Aboriginal, आदिवासी, मूल निवासी, existing in a land from earliest times, native, indigenous. तो Aboriginal में देखिए कि जो बहुत ज़्यादा ओरिजिनल है, तो जो बहुत ज़्यादा ओरिजिनल वही लोग होंगे ना जो बहुत टाइम से अपनी एक ज़मीन पर रह रहे हैं, या आदिवासी जो इन इनिशियल फेजेस में भी रहते थे, अभी भी रह रहे हैं, तो वो Aboriginal हैं, यानी मूल निवासी हैं, इंडिजिनस। फिर हमारा फोर्थ वर्ड है Abort. Abort मतलब बीच में बंद करना, एंड बिफोर कंप्लीशन। एंड होता है जब ख़त्म हो गई वो चीज़, पर Abort का मतलब डिफरेंस हो, डिफरेंट होता है कि हम उसे बीच में बंद कर दिया। तो Abort में आप इमेजिन कर लीजिए, आप एक बोट पे बैठे हुए हैं और वो बीच में रुक गई, तो वो अपने शोर पे पहुंचने से पहले ही बीच समुद्र में रुक गई। तो इससे आप याद रखिए कि Abort का मतलब होता है बीच में बंद करना। फिफ्थ वर्ड है हमारा Abortive, निष्फल, अनसक्सेसफुल। अब Abortive मतलब कि जो चीज़ सक्सेस, जैसे Abort वर्ड में हमने देखा कि बीच में बंद करना, तो ये जो हमारा मिशन था वो अनसक्सेसफुल ही तो हो गया ना शोर पे पहुंचने का। तो इसीलिए आप इंग्लिश में कुछ कीवर्ड्स होते हैं, अगर आपको वो याद है तो उसके आगे के I V E, I O N, वो वर्ड्स हम खुद ही सोचने लग जाते हैं। तो Abortive मतलब होता है इसलिए निष्फल, unsuccessful. Thank you, all the best.